हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे चैनल Apka Rasoi Ghar में। आज मैं आपके साथ ramdana ke Laddu की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो बहुत ही स्वादिष्ट बनता है और बहुत ही जल्दी बन जाता है और इसे एक बार आप बनाकर पंद्रह दिन तक आराम से खा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं ramdana का लड्डू बनाना।
Audio Jungle.
इसके लिए मैंने पचास ग्राम ramdana लिया है, ये इजली मार्केट में अवेलेबल होता है। पच्चीस ग्राम गुड़ लिया है, जिसे मैंने तोड़ के रख लिया है।
Audio Jungle.
सबसे पहले एक Kadhai लेंगे और उसे हाई फ्लेम पे गरम करेंगे। जब Kadhai पूरा गर्म हो जाएगा तो इसमें तोड़े हुए गुड़ को हम डाल देंगे और इसमें आधा ग्लास पानी डालेंगे और गैस का फ्लेम हम लो कर देंगे और इसे लगातार चलाते हुए हम पकाएंगे।
Audio Jungle.
ये देखिए, पानी में काफ़ी अच्छे से मीठा जो है गुड़ जो है वो मेल्ट हो गया है। तो हम इसे लगातार चलाते रहेंगे और इसे गाढ़ा करेंगे।
Audio Jungle.
इसका जो चाशनी होता है हमें कुछ इस तरीके से बनाना होता है कि जिसे हम टच करें तो इसमें तार बने, तो इसलिए हम इसे बिल्कुल लो फ्लेम पे अच्छे से पकाएंगे। ये देखिए, दस मिनट तक लो फ्लेम पे मैंने इसे अच्छे से पकाया है। ये काफ़ी अच्छे से गाढ़ा हो गया है, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, इसमें तार बंधने लगा है, इसका मतलब है कि इसका चाशनी रेडी। गैस का फ्लेम हम ऑफ कर देंगे और थोड़ा-थोड़ा करके ramdana हम इसमें डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक बार हम नहीं डालेंगे वरना ये एक ही जगह जम जाएगा, इसलिए हम थोड़ा-थोड़ा करके इसे मिक्स करेंगे। ये देखिए, कुछ इस तरीके से।
Audio Jungle.
इस लड्डू को आप ठंडे के दिन में बना के खाएं, ये बहुत ही हेल्दी होता है और बच्चे इसे बहुत पसंद करते हैं। एक बार आप इसे ज़रूर बनाएं। और अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास जाती रहे। ये देखिए, अब इसे मैं गैस से नीचे उतार ली हूँ और हाथ में थोड़ा सा घी लगा के हम इसका छोटा या बड़ा लड्डू तैयार कर लेंगे। आप जिस तरह का शेप इसे देना चाहें आप देकर छोटा या बड़ा इसका लड्डू तैयार कर लें। कुछ इस तरीके से हाथों से दबाते हुए हमें इसका लड्डू बनाना है और इसे हमें ठंडा नहीं करना है, हमें इसे गरम-गरम ही बांधना है। ये देखिए, इसी तरीके से हम सारे लड्डू को बना लेंगे।
Audio Jungle.
Audio Jungle.
ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। ये देखिए हमारे ramdana का लड्डू बन के रेडी है। ये बहुत ही स्वादिष्ट बना है। इसे आप एक बार ज़रूर बनाएं और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो देखने के लिए thank you so much.
Audio Jungle.